Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, थ्री मोस्ट ऑफ स्टेट का चॉइस फिलिंग से लेकर के अलॉटमेंट और रिपोर्टिंग तक का शेड्यूल जारी हो चुका है। ये स्टेट हैं Rajasthan, Maharashtra, Punjab. इसके अलावा इस वीडियो में हम कर्नाटका और उत्तराखंड की स्टेट counseling के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम Rajasthan स्टेट का शेड्यूल देख लेते हैं first round का, जो जारी हो चुका है। तो इसमें एक अपॉर्चुनिटी उन कैंडिडेट को दी गई है जिन्होंने अभी तक registration कंप्लीट नहीं किया है, यानी कि ऑनलाइन application form फिल नहीं किया है, तो उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी मिली है कि कोई भी कैंडिडेट अगर Rajasthan स्टेट का ऑनलाइन फॉर्म फिल नहीं कर पाया तो वो अभी फॉर्म फिल कर सकता है। इसकी जो डेट है वो 18 जनवरी से लेके 21 जनवरी तक रखी गई है। तो जिन कैंडिडेट ने अभी तक ऑनलाइन application form फिल नहीं किया है Rajasthan स्टेट का, वो कर सकते हैं। और जिनका इनकम्प्लीट है, यानी कि किसी ने पार्ट वन कर दिया है, आधा अधूरा फॉर्म रह गया है, वो भी अपना फॉर्म 18 से लेके 22 जनवरी तक कंप्लीट कर सकते हैं। ये जो स्टार्ट हो चुके हैं ये एप्लीकेशन, ये 18 जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट fees डिपॉजिट की 21 जनवरी शाम 4 बजे तक है। Last date online application form fill करने की 21 जनवरी रात ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक है। इसके बाद में उन कैंडिडेट की प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आ जाएगी जिनके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने हैं। ये पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, डिफेंस, पैरामिलिट्री और एनआरआई कैंडिडेट के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होते हैं। इनकी जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आएगी वो 22 जनवरी 22 को आ जाएगी। इसके बाद में जयपुर जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है वो 24 जनवरी को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा सुबह 10 बजे। ये जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है सिर्फ तीन ही कैटेगरी का होता है, पीडब्ल्यूडी, डिफेंस और पैरामिलिट्री, इसके अलावा एनआरआई कैटेगरी। इसके अलावा किसी का भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं होता है। किसी भी कैंडिडेट को जयपुर जाने की जरूरत नहीं है। इसके बाद में जो स्टेट मेरिट लिस्ट पब्लिश होगी वो ट्वेंटी सिक्स्थ जनवरी 22 को हो जाएगी, यानी कि 26 तारीख को प्रोविजनल मेरिट लिस्ट पब्लिश हो जाएगी Rajasthan स्टेट की। इसके बाद में registration fees डिपॉजिट होगी। ये registration fees government की कंडीशन में जो S C, S T, O B C, M B C candidate हैं उनके पांच हजार रुपए डिपॉजिट होते हैं। इसके अलावा बाकी कैंडिडेट के दस हजार होते हैं और private कॉलेज के लिए एक लाख रुपीज डिपॉजिट होता है। यहां पर काफी स्टूडेंट का डाउट रहता है कि जो यहाँ government में पेमेंट seat है उनकी सिक्योरिटी मनी कितनी डिपॉजिट होती है, तो वो government की कंडीशन में ही होती है। S C, S T, O B C, M B C के लिए पांच हजार रुपए है, बाकी के लिए दस हजार रुपए है। तो इनकी जो डेट रहेगी वो रहेगी 26 जनवरी से लेके 28 जनवरी तक आपको ये fees पे करनी है। fees पे करने के बाद ही आप चॉइस फिल कर सकते हैं। तो चॉइस फिलिंग की जो डेट रहेगी वो 26 से लेके 28 तक ही रहेगी। और अगर आप बाद में चॉइस को लॉक नहीं करते हैं तो ये ऑटो लॉक हो जाएगी 29 जनवरी 22 रात ग्यारह बज के पचपन मिनट पर। इसके बाद में आप ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रिंट ले सकते हैं। ऑटो लॉकिंग के बाद में वो 29 जनवरी 22 को होगा। इसके बाद में जो seat अलॉटमेंट होगा first round का, वो ऑनलाइन होगा और वो ऑनलाइन थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 या फिर 1 फरवरी 2022 को होगा। इन दोनों डेट में एक दिन ये रिजल्ट प्रोसेसिंग का टाइम है। इसके बाद में जो डिक्लेयर का टाइम है, रिजल्ट डिक्लेयर का टाइम है, वो 1 फरवरी को रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। यानी कि जो first round का रिजल्ट डिक्लेयर होगा Rajasthan स्टेट का, वो फर्स्ट फरवरी 22 को डिक्लेयर हो जाएगा। इसके बाद में अलॉटमेंट लेटर प्रिंट ले सकते हैं 3 तारीख से लेके 7 तारीख तक, और रिपोर्टिंग टाइम भी 3 तारीख से लेके 7 तारीख तक होगा, यानी कि थर्ड फरवरी से लेके सेवंथ फरवरी 22 तक first round का रिपोर्टिंग टाइम होगा। ये reporting time SMS medical Jaipur में रहेगा government की कंडीशन में, और जो private medical college हैं उनका होगा डेंटल, जो सुभाष नगर में है, R U H S dental Panipat Subhash Nagar में है, वहां होगा। तो ये दो जगह रिपोर्टिंग होगी। रिपोर्टिंग जयपुर ही होगी हर एक कैंडिडेट की, किसी को कॉलेज में जाने की आवश्यकता नहीं है first round के लिए। बाकी जो इसकी fees है वो one thousand two hundred rupees S C S T S T A और जिनकी जो इनकम है ढाई लाख से कम है उनकी है। इसके अलावा दो हजार रुपये बाकी सभी कैटेगरी की fees है। यहाँ पर ये मैं पहले वाले वीडियो में बता चुका हूँ, Rajasthan स्टेट का जो वीडियो मैंने बनाया था किस प्रकार से आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करना है, आप वो चैनल सर्च करके वीडियो देख सकते हैं। तो ये तो होगी Rajasthan स्टेट का पूरा राउंड का शेड्यूल first round का। second राउंड Rajasthan स्टेट में ऑफलाइन होता है, उसका शेड्यूल बाद में जारी होगा, तब आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसके बाद में हम बात करते हैं आगे Maharashtra स्टेट की। तो Maharashtra स्टेट में जो सेंट्रल लिस्ट पब्लिश होगी वो नाइनटीन्थ जनवरी 22 3 बजे बाद में ये पब्लिश हो जाएगी।
और इस ये जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट पब्लिश होगी वो छह बजे नाइनटीन्थ जनवरी को हो जाएगी। इसके बाद में seat मैट्रिक्स पब्लिश होगी वो ट्वेंटी जनवरी ट्वेंटी टू शाम आठ बजे बाद में पब्लिश हो जाएगी। और इसके बाद में चॉइस फिलिंग कर सकते हैं mbbs bds course के लिए। यहाँ दो course के लिए ही चॉइस फिल है, बाकी जो ayush के course हैं उनके लिए बाद में होगी। यहाँ दो course के लिए जो चॉइस फिलिंग होनी है वो 21 जनवरी से लेकर के 28 जनवरी 22 रात ग्यारह बज के फिफ्टी नाइन मिनट तक होगी। इसके बाद में जो first round का रिजल्ट है वो रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 शाम पांच बजे बाद में, यानी कि थर्टी फर्स्ट जनवरी को रिजल्ट आ जाएगा Maharashtra स्टेट की first round counseling का। इसके बाद में जो ज्वाइनिंग डेट होगी वो फर्स्ट फरवरी से लेके सेवंथ फरवरी 22 शाम पांच बजे तक रहेगी। इसके बाद में जो, अ, स्टेटस है वो सिलेक्टेड कैंडिडेट का वो आपको फिल करना है, वो फर्स्ट से लेके सेवंथ फरवरी 22 तक करना है। तो ये शेड्यूल है Maharashtra स्टेट का। अब बात करते हैं हम Punjab स्टेट के शेड्यूल की। तो Punjab स्टेट की जो चॉइस फिलिंग होगी first round के लिए वो नाइनटीन्थ जनवरी 22 से लेके 24 जनवरी 22 रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक रहेंगी। ये चॉइस फिल होगी Punjab स्टेट के लिए। इसके बाद में seat अलॉटमेंट का प्रोसेसिंग होगा ट्वेंटी फिफ्थ से लेके 29 जनवरी 22 तक। इसके बाद में रिजल्ट आ जाएगा थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 तक, यानी कि थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 से पहले पहले Punjab स्टेट की first round counseling का रिजल्ट आ जाएगा। जो कैंडिडेट की रिपोर्टिंग डेट होगी वो होगी सेवंथ फरवरी 22 शाम पांच बजे तक। तो ये इस प्रकार से Punjab स्टेट का शेड्यूल है। अब हम बात करते हैं यहाँ कर्नाटका स्टेट की। तो कर्नाटका स्टेट में जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं उनकी अभी, अ, जो वेरीफाइड हैं डॉक्यूमेंट्स उनके वेरीफाई हुए हैं, उनकी अभी लिस्ट आई नहीं है। लेकिन उन कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन 24 जनवरी 22 को है, जिनका ऑफलाइन होना था केईए ऑफिस में। जो, अ, सेंट जॉन में admission लेना चाहते थे, जिनका मैनुअल, अ, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होना था पहले, वो नहीं कर पाए हैं। वो 24 जनवरी 22 तक 10 बजे तक कर सकते हैं केईए ऑफिस बेंगलोर। बाकी जो अदर स्टेट के ओपन, अ, seat पर admission लेने वाले कैंडिडेट हैं उनकी अभी लिस्ट जारी नहीं हुई है।
इसके बाद में हम बात करें उत्तराखंड स्टेट की, तो उत्तराखंड स्टेट की जो counseling का पोर्टल है वो ओपन हो चुका है, लेकिन अभी counseling स्टार्ट नहीं हुई है। ये एक दो दिन में इसके registration स्टार्ट हो जाएंगे, तब आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो ये पांच स्टेट की counseling अपडेट्स मैंने आपको बता दी हैं। तीन स्टेट का first round का अलॉटमेंट से लेकर के रिपोर्टिंग तक का शेड्यूल आ चुका है। बाकी स्टेट का जैसे जैसे ही भी अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।